घर के कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमें बहुत ही ज़्यादा कठिन, बहुत ही ज़्यादा टफ लगते हैं, लेकिन अगर हमें उन्हें करने के लिए कुछ ऐसा तरीका मिल जाए, कुछ नए नए आइडियाज़ मिल जाएं, तो वो काम हमारे आसान हो जाते हैं। साथ ही साथ काम करने का हौसला भी दोगुना हो जाता है। ऐसे ही कुछ बहुत ही यूज़फुल टिप्स लेकर मैं आपके साथ आज फिर से आई हूँ। तो चलिए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक कंटेनर ले लेंगे जो कि प्लास्टिक का है, हमारे घर में इधर उधर पड़ा रहता है, ज़रूर मिल जाता है। तो उस पर मैं यहाँ पे ज़िगज़ैग वाली डिज़ाइन ड्रॉ कर रही हूँ। आप कोई सा भी डिज़ाइन बना सकते हो। पूरे में यहाँ पे हमें इस तरीके से ड्रॉ कर देना है, क्योंकि हम जो डिज़ाइन बना रहे हैं उसे बाद में हमें काटना भी है। तो जो ऊपर का पोर्शन है ना, उसे हमें काट के निकाल देना है और जो नीचे का पार्ट है उसी को हमें यहाँ पे यूज़ में लेना है। तो ऊपर की ज़रूरत नहीं है और पूरा ही हम इसे काट के निकाल देंगे। तो यहाँ पे ये डिज़ाइन हमारा जो ड्रॉ किया था ना, वो बन के तैयार हो गया है। देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और फिर इसके बाद हम इसे पीछे के साइड से होल करेंगे। तो कोई भी नुकीली चीज़ आप ले लीजिए और गरम करके उसे इस तरीके से पूरे में होल कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप चाहो तो आपके पास अगर कोई प्लास्टिक का बॉटल हो तो उसका जो ढक्कन होता है ना, जो लिड होता है, उससे इस पे पीछे की तरफ चिपका के आप स्टैंड जैसा भी बना सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे इसे यूज़ नहीं करूँगी, बिना स्टैंड के भी ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था, काफ़ी यूज़फुल भी है। तो इसे एक सोप केस के तौर पे हम यूज़ करने वाले हैं। जब हम बाथरूम में साबुन को यूज़ करेंगे और उस पर पानी पड़ जाएगा तो ये बिल्कुल भी गलेगा नहीं, क्योंकि हमने होल किया है और होल के थ्रू सारा जो पानी होगा वो निकल जाएगा, सोप भी गलेगा नहीं। साथ ही साथ हमने एक प्लास्टिक कंटेनर से जो कि बेकार पड़ा हुआ था उसे बहुत ही सुंदर सा एक सोप केस बना के तैयार किया है। कैसा लगा है मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगले टिप में हम यहाँ पे प्लास्टिक बॉटल का यूज़ कर रहे हैं। स्प्राइट वगैरह घर में आ जाती है ना, उसी का हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं और बहुत ही यूज़फुल सी चीज़ बनाने वाले हैं जो कि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा महंगी मिलती है और हमें बस दो मिनट लगता है इसे बनाने में, कोई मेहनत नहीं लगती, कोई झंझट भी नहीं है, सिर्फ करने के लिए हमें तैयार होने की ज़रूरत है। तो राउंड शेप में इसे हम कट कर लेंगे और काट कर इसे मैं दिखा भी देती हूँ आपको। तो पहले अगर नहीं सही से शेप में कटता है तो कोई बात नहीं, जैसे भी कटे काट लीजिए, बाद में आप इसे सीजर की मदद से एकदम से बराबर कर सकते हैं। मैं भी वही कर रही हूँ, कोई भी परफेक्ट नहीं होता है, आप आराम से इसे कर सकते हो। और पूरा मैंने यहाँ पे गोल काट लिया है जिससे कि हम जो बनाने वाले हैं उसमें थोड़ा सा ये अच्छे से बन जाए। तो यहाँ पे मैंने एक स्क्रबर भी लिया है, मोटा वाला स्क्रबर लिया है। आप चाहो तो पतला ले सकते हो, लेकिन मोटा वाला रहेगा तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं वही दिखा रही थी कि ये मोटा वाला है।
दो नहीं है इसमें, एक ही है ये। तो इस तरीके से हम इस प्लास्टिक बॉटल का जो पीस कट किया है उसे स्क्रबर के ऊपर रखेंगे। आपके पास फेविक्विक हो तो उससे चिपका सकते हो, नहीं हो तो ग्लूगन की मदद से भी आप इस तरीके से इस प्लास्टिक बॉटल को इस स्क्रबर के ऊपर चिपकाना है हमें और उसके बाद हम इसका यूज़ करने वाले हैं। तो सूख जाएगा, उसके बाद हम इसका यूज़ करेंगे। तो इसमें हमने क्या करना है, जो Bim liquid jel आता है उसका यूज़ करना है। इस प्लास्टिक में हम बॉटल में इसको डाल देंगे, थोड़ा सा हमें डालना है और उसके बाद फिर हम तुरंत ही इसमें पानी भी डाल देंगे, जिससे कि हमारा स्क्रबर थोड़ा सा गीला हो जाए। और उसके बाद हम अपने ढेर सारे बर्तनों को इससे क्लीन कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ बर्तनों को क्लीन करने में ही ये काम में नहीं आता है। आपने इसे ऑनलाइन भी देखा होगा कि हम इसमें जल भर के रखते हैं, Bim liquid jel भर के रखते हैं और उसके बाद उससे हम क्लीनिंग पर्पज़ से यूज़ करते हैं। तो ये बहुत ही तरीके से आपके काम आ सकता है। आप फर्श वगैरह धोते हो बाथरूम का, उसके यूज़ में भी आ सकता है। आप अपना सिंक भी धोना चाहते हो उसके यूज़ में आ सकता है। बेसिन को क्लीन करना चाहते हो, कोई भी गहरा बर्तन हो उसे आप क्लीन करना चाहते हो, तो कई सारे मल्टीपल यूज़ में ये आपके आएगा। साथ ही साथ सिर्फ और सिर्फ हमने एक प्लास्टिक बॉटल से इसे बना के तैयार किया है, कोई खर्चा नहीं आया, कोई लागत नहीं लगी है। आपने देखा ये कितने आसानी से बन गया है। और इसे हम देखिए सिंक वगैरह को भी क्लीन करके मैं आपको दिखा रही हूँ कितने अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो टिप है, ये जो तरीका है, ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो कमेंट कीजिएगा, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारे लोगों के पास Bim liquid jel नहीं होता है, जो कि मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। तो ये आपके पास अगर ना हो या ख़त्म हो गया हो, लेकिन अगर उसे आपको ज़रूरत हो तो आप तुरंत के तुरंत उसे कैसे बना सकते हो घर पे। कुछ नहीं करना है, सिंपल मेथड से मैं आपके साथ शेयर करूंगी, कोई तामझाम नहीं करना है आपको, फटाफट से ही हम बना लेंगे इसे। सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने दस रुपये वाला Bim बार लिया है, आप चाहो तो पुराना भी ले सकते हो जो थोड़ा बहुत यूज हुआ रहे। मैंने नया लिया है क्योंकि मैं आपको ये दिखाना चाह रही थी कि दस रुपये में हम कितना ज़्यादा यहाँ पे लिक्विड जेल बना के तैयार कर सकते हैं। वर्क दोनों बर्तन धोने के लिए ही करता है, लेकिन दाम में अंतर आप देख सकते हो कि वो कितना महंगा मिलता है और ये कितना है ना। तो यहाँ पे मैंने पूरा ही कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस करने के बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ गर्म पानी। गर्म पानी इसलिए हम यहाँ पे डालेंगे ना क्योंकि ये गर्म पानी से थोड़ा जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। आप चाहो तो किसी भी बॉटल में इस कद्दूकस किए हुए सोप को भर के बाद में भी पानी डाल के इसे शेक करके यूज़ कर सकते हो, लेकिन मुझे आपको दिखाना तो मैंने इसी बर्तन में गर्म पानी डाल के इसे अच्छे से पहले घोल लिया है, यानी कि मेल्ट कर लिया है और उसके बाद किसी भी कंटेनर में हम इसको भरेंगे। तो जो कंटेनर में भरने का जब बात आता है तो अगर आपके पास इस टाइप का बॉटल है जो कि लिक्विड जेल के साथ ही मिलता है हमें, तो हो तो ठीक है, नहीं हो तो आप इस तरीके से बिसलेरी बॉटल होती है, कोई भी प्लास्टिक की बॉटल हो गई, उसको आप ले लीजिए, इसमें भी भर के रख सकते हैं और ढक्कन पे ऊपर की तरफ आप छेद कर दीजिए और उसके बाद उसी तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे इसे में भर के दिखाने वाली हूँ आपको। तो पूरा ही मेल्ट हो गया है। अब इस कंटेनर में हम इसे शिफ्ट कर देंगे और उसके बाद मैं इसको यूज करके भी आपको दिखाऊंगी। आपको पता ही है कि दोनों सेम काम करते हैं, लेकिन जो है हम दोनों ही ख़रीदते हैं। लेकिन आपके पास अगर ख़त्म हो गया हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। बस अब दस रुपये में इसे घर पे भी आप बना सकते हो। और पूरा बॉटल देख लीजिए लगभग भर ही गया है, थोड़ा बहुत खाली है। पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, गाढ़ा और पतला आपके हिसाब से होना चाहिए। तो यहाँ पे पूरा ही बॉटल लगभग भर गया है, सिर्फ और दस रुपये में हमने इसे बना के तैयार किया है। और मैं इसे आपको दिखाती हूँ निकाल के भी, काफ़ी पतला नहीं है, जैसा होना चाहिए वैसा है। और दो चार बर्तन भी धुल के मैं आपको दिखा देती हूँ, जिससे कि आप जो इसे देख लीजिए कि हम जब साबुन रहता है यानी कि बार रहता है तब भी हम बर्तन धोने के ही काम में इसे यूज़ करते हैं। लेकिन आपने देखा होगा जब हम विम बार खोल के रखते हैं तो वो कितनी जल्दी से गल के ख़त्म हो जाता है, लेकिन ये नहीं ख़त्म होगा और ये ढेर सारे बर्तन आपके निकाल भी देगा। ये काफ़ी लंबे टाइम तक भी आपका चलेगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और एक लाइक तो करिएगा इस टिप के लिए अगर ज़रा भी पसंद आया होगा, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अच्छे अच्छे वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। अगला टिप बहुत ही शानदार है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। जब भी हम आटा लगाते हैं ना, पूरियाँ हमें बनानी होती हैं, हम आटा लगाते ही हैं, तो हम क्या करते हैं कि बहुत सारे लोग, कोई लोग पलोथन से पूरी बनाते हैं, कोई लोग तेल लगा के बनाते हैं। तो हम जब तेल लगा के बनाते हैं ना, तो फिर किसी भी बर्तन में हम इसमें ऑयल रखते हैं, जिससे के लिए एक एक्स्ट्रा बर्तन की हमें ज़रूरत पड़ती है, या फिर जिस बर्तन में हम क्या करते हैं आटा रखते हैं उसमें भी हम ऑयल को रखते हैं तो हम पूरियाँ बनाते हैं। लेकिन इन दोनों झंझटों से मैं आपको आज बचाने वाली हूँ। ना ही आपको एक्स्ट्रा बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही पूरी थाली में आपको तेल फैलाना पड़ेगा। आटे में इस तरीके से राउंड शेप में आपको थोड़ा सा बना देना है, कटोरी जैसा शेप दे देना है और उसी में थोड़ा सा तेल आपको रख लेना है। जैसे जैसे आप पूरियाँ बनाते जाएंगे, यानी ऑयल में डिप करके पूरियाँ बनाते जाएंगे, वैसे वैसे आपका ऑयल जो है ख़त्म होता जाएगा और कंज्यूम हो जाएगा, उसी में ख़त्म हो जाएगा और आपका पूरी बन जाएगा। कोई एक्स्ट्रा बर्तन भी आपको यूज़ नहीं करना पड़ेगा, ना ही पूरी थाली में आपको ऑयल फैलाना पड़ेगा। तो ये तरीका आपको कैसा लगा है कमेंट ज़रूर करिएगा।
इस टाइप के कंटेनर तो सबके पास होते हैं, कभी प्रसाद वगैरह करके आ जाता है, कभी हमारे सोन पापड़ी या मिठाई वगैरह आ जाता है, तो कंटेनर आ जाते हैं इस टाइप के और हम इसे फेंक देते हैं। लेकिन इसका यूज़ हम कर सकते हैं इन दवाइयों को रखने के लिए। घर में ढेर सारी दवाइयाँ होती हैं, बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, तो उसे कुछ इस तरीके से रखना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा सा लिड होता है ना, और काफ़ी टाइट भी बंद हो जाता है, बच्चे तो उसे नहीं खोल पाते हैं, तो आपको इस तरीके से इसे यूज़ कर लेना चाहिए। आज की टिप आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको बहुत अच्छे अच्छे वीडियो मैं ला कर देती रहूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and नमस्ते।